हेलो एवरीवन, सो आज हम बात करेंगे सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट है ये वीडियो का। पिछले दो साल के जो Current Affairs हैं, उस जो मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं इनफैक्ट, वो मैं कवर कर रहा हूँ। इसका ऑलरेडी एक वीडियो हो चुका है, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा, आप लोग सब लोगों ने देखा। उसी प्रयास से मैं सेकंड ये वीडियो लेकर आया हूँ। ये आपको जो भी यदि पहली बार देख रहे हैं, इसी के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको पहला वीडियो मिल जाएगा, ज़रूर देख लेना। कुछ बहुत ही काम के टॉपिक्स हैं जो आपको मिस नहीं करने चाहिए, वो मैं यहाँ पर कवर करा रहा हूँ, ठीक है। सो आज से प्रारंभ कर रहे हैं हम लोग सेकंड वाला जो, और ये वीडियो हर हफ्ते मिल रहा है आपको, संडे को एक वीडियो मिलता है, आराम से उसको पढ़ लेना है और फिर आगे बढ़ जाना है। सो जैसे कि देख पा रहे हैं, एक वर्ल्ड मैप दिख रहा होगा, इसमें बड़े अजीब से नाम आपको दिख रहे होंगे। कुछ नॉर्दर्न फॉरेस्ट है, ग्रीन लैंड का रीजन है, बैरेंट वाला क्षेत्र है, साहेल रीजन है, और ये सर ये अमेजॉन रेन फॉरेस्ट है। ये दुनिया की वो जगह है जहाँ पर काफ़ी बड़े बदलाव दिखाई दे रहे हैं क्लाइमेट चेंज के। एक्चुअल में मैं बात कर रहा हूँ, एक अगला जो टॉपिक है हमारा वो है Climate Tipping Elements, ठीक है। Climate Tipping Elements. अब क्लाइमेट टिपिंग क्या होता है, देखो कॉन्टेक्स्ट क्या है, कई बार न्यूज़ में एग्जाम में नहीं पूछेगा वो आपसे, पूछेगा जो वो ये कि होता क्या है, बेसिक्स अवेयरनेस। तो आप किसी भी मीडियम के हो, कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर वो स्लाइड जैसे हिंदी में है, मैं कह रहा हूँ आप परेशान मत होइए बिल्कुल। कई बार हम कंटेंट देख के घबरा जाते हैं कि मेरा क्या होगा, मेरा मीडियम, मत लो टेंशन नहीं लो, जहाँ ज़रूरत होगी मैं खुद आपको समझाऊंगा हिंदी में, तो टेंशन फ्री रहो आप। तो आप सुनो सिर्फ टॉपिक को, कुछ चीज़ें अवेयरनेस पे आओ तभी ये देखो, ये एक तो क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं कवर करा रहा हूँ, अननेसेसरी बहुत सारा इकट्ठा आपको कुछ नहीं दे रहा हूँ, कोई मैगजीन वैगजीन ये वो काम काम की चीज़ें। तो मैं आपसे कहूँगा कि आप क्लास में थोड़ा फोकस करो, ध्यान दो, ठीक है। ध्यान ऐसे दो कि इसको प्रैक्टिकल जीवन में उतारो, देखो कि यार ये ऐसा कुछ है क्या जो तो मैं बता रहा हूँ, डेफिनेटली बेनिफिट करेंगे ये क्लासेस। ऐसे एक टॉपिक है क्लाइमेट टिपिंग। अब अपन शब्दों पे काम करते हैं, टिपिंग क्या होता है? टिपिंग मतलब कोई एक चीज़ की एक्सट्रीम कहानी। इसको आप अपने जीवन स्तर से जोड़ो कि बोले सर सबका स्वभाव होता है, मेरा भी ऐसे ही एक स्वभाव है। क्या स्वभाव है आपका? बोले सर मेरी एक क्षमता है, मैं एक समय तक सहन करता हूँ। बोले बातों बातों में नहीं कहते एक समय तक बस मुझसे सहन होगा, इसके बाद मैं तो जो है खुद की भी नहीं सुनता। अच्छा ऐसा है क्या? हाँ, तो वही बात है कि क्लाइमेट टिपिंग भी आपको आवाज़ दे रहा है कि देखो सर ऐसा है कि आप ग्लोबल वार्मिंग के लेवल पर, वैश्विक तापन के स्तर पर जो तापमान बढ़ा रहे हो उसको रोक दो, क्योंकि कुछ ऐसे क्षेत्र भी हैं हमारे वर्ल्ड में कि यदि एक बार वो बढ़ना शुरू हो गए या एक बार उस लिमिट तक वो सहन करेंगे, उसके बाद यदि तापमान फर्दर बढ़ा तो उसको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है। सो ऐसे क्लाइमेट टिपिंग की स्थिति है। टिपिंग मतलब एक एक्सट्रीम कंडीशन आप ऐसा मान लीजिए। तो साइंटिस्ट लोगों ने कुछ जो है ऐसे क्षेत्र निकाले हैं कि जहाँ पर जैसे इंडिया, ये वर्ल्ड के ही है कि इनके इन्होंने तापमान के कुछ क्राइटेरियाज दिए कि यदि इतना तापमान बढ़ जाएगा तो जैसे ये वाली जो कंडीशन है जो अभी हम देख रहे हैं प्रेजेंटली, वैसे कि आइस शीट्स जो है वो पिघल रही हैं, ठीक है, इधर ये ग्रीनलैंड की जो शीट्स हैं, लेब्राडोर ओशन करंट के आसपास थोड़ा बहुत कन्वेक्शनल एक्टिविटी जो है वो मतलब एक तरह से आप कह सकते हो कि ओवरऑल क्षेत्र कंपेरेटिवली जो है डिस्टर्ब होगा। तो बहुत सारे ऐसे इश्यूज हैं। तो ये अलग अलग क्राइटेरिया दिया हुआ है तापमान का, यदि इस तरह की स्थिति बनेगी तो समस्याएं हैं। अब जैसे साहेल रीजन में समस्याएं पैदा होने लगी थी धीरे धीरे, तो उसको हमने ग्रीन वॉल से वो कर दिया है कि भाई हम पेड़ लगाना शुरू करेंगे, तो ऐसे कुछ है। तो क्लाइमेट टिपिंग क्या है एक्चुअल में देखोगे तो वो एक ऐसे एलिमेंट्स है कि certain large scale systems on earth they are essential for its, एक तरह से आप कह सकते हो कि सस्टेनेंस, मतलब इनडायरेक्टली वो बात करना चाह रहा है कि ये ऐसे पॉइंट्स है जिससे उनका सर्वाइवल, ऐसे क्षेत्रों का सर्वाइवल डिपेंड कर रहा है पर्टिकुलर कुछ टेम्परेचर तक। इट मीन्स दैट कि कुछ ऐसे थ्रेशोल्ड्स बने हुए हैं, कुछ एकदम एक्सट्रीम कंडीशंस बनी हुई हैं कि वहां तक तो जो है सहन कर लेंगे, उसके बाद फिर कहानी जो है थोड़ी डिस्टर्ब हो सकती है। इट मीन्स दैट कि उसके बाद beyond which even a slight change, थोड़ा सा भी टेम्परेचर, जैसे मान लीजिए कोई क्षेत्र दो डिग्री बढ़ने का, जैसे मान लीजिए कि आज एवरेज टेम्परेचर जो हम देख रहे हैं उससे दो डिग्री तक सहन कर पाएगा, जैसे 2.5 भी हुआ, थोड़ा बहुत भी हुआ तो फिर सहन नहीं हो पाएगा। That is the tipping point. तो याद रखना कि beyond which even a slight change in them can become unstoppable, मतलब वही कहानी है कि आप उसको फिर रोक नहीं पाओगे, मतलब फिर काफी ज्यादा कैटेस्ट्रॉफिक कंडीशन, विनाशकारी स्थिति बन जाएगी। तो प्रकृति की कुछ ऐसी जगह है हमारे विश्व में, वर्ल्ड में, कि मतलब कुछ हिस्से तक तो सहन कर रहे हैं लेकिन उसके बाद नहीं होगा। तो टिपिंग एलिमेंट क्लाइमेट की जो बात है, ये ये Current Affairs का काम की बात है कि टिपिंग मतलब पहली बार सुनो तो समझ ही नहीं आ रहा होता। तो इसमें थ्रेशोल्ड याद रखना कि कुछ ऐसे प्लेसेस हैं जो एक थ्रेशोल्ड तक, लिमिट तक सह पा रहे हैं, उसके बाद नहीं कर पाएंगे सहन। ठीक है, जैसे कुछ फाइंडिंग्स भी ये कह रहे हैं कि some of the tipping points may have been crossed और close to the 1.1 degree. जैसे मैंने आपको बताया था कि कुछ जैसे अंटार्कटिक वगैरह के रीजन, तो वो उससे यदि ग्लोबल टेम्परेचर एक डिग्री तक पहुंच गया तो वो अपने टिपिंग पॉइंट्स पे है, मतलब अब आप कितना भी कुछ कर लो तो एकदम से स्नो जो पिघल रहा है उसको रोक नहीं पाओगे। जैसे स्नो पिघलना शुरू हो गया, वो उसका टिपिंग पॉइंट था कि एक डिग्री से दो डिग्री के बीच में यदि आप तापमान क्रॉस कर गए प्री इंडस्ट्रियल लेवल से तो फिर पिघलना शुरू हो जाएगा। अब आज मैं कार्बन उत्सर्जन बंद कर दूं तो तुरंत मुझे उसका रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा कि आज मैंने जो है इनिशिएटिव ले ली और वो रुक जाएगा, तो ऐसा नहीं हुआ। That is the tipping point कि कोई चीज सह रही है तब तक सह रही है, उसके बाद फिर आप अनस्टॉपेबल है वो। तो ऐसे 16 क्षेत्र हैं वर्ल्ड में कोर टिपिंग एलिमेंट्स जो कि क्लाइमेट चेंज से इन जनरल इफेक्ट हो रहे हैं। ठीक है, ऐसे सबके अपने अपने टेम्परेचर के टिपिंग पॉइंट्स हैं, जो कि मैं शुरू में आपको बता रहा था कि भैया इतनी जो कंडीशन है, इतनी वाली जो कहानी है कि इसमें इतना यदि टेम्परेचर बढ़े तो ये क्षेत्र जो है डिस्टर्बेंस की तरफ बढ़ जाएगा, इसीलिए साहिल को हम पहले ही रोकना शुरू कर चुके हैं। ठीक है, तो नॉर्मल सी कहानी, इंपैक्ट क्या होगा, कल को इंपैक्ट वाला एक स्टेटमेंट prelims में आ सकता है कि once a climate tipping elements passes the tipping point, पूरा सिस्टम जो है वो कोलैप्स ही करना है, फिर फिर एकदम आप रोक नहीं पाओगे। तो ये सारी ज्ञान है, ज़्यादा परेशान नहीं होना थ्योरी में, बेसिक आइडिया रखो, उसके बाद अपन आगे बढ़ते हैं। हालांकि यूनाइटेड जो स्टेट्स के एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी है उनके द्वारा भी यह है कि 25% of all marine life including over 4000 species of the fish are dependent on the coral reefs at the same some point in their life cycle. अब कहने का मतलब सीधी सी कहानी है कि कोरल रीफ्स का ही जैसे देख लीजिए आप, तो कोरल रीफ्स का भी आप देखोगे तो इसका कनेक्शन ग्लोबल वार्मिंग से है। कहने का मतलब एक समय तक ये सब कुछ सह कर पाएंगे, क्योंकि ये सब क्या होते हैं, यूरीथर्मल होते हैं, मतलब सॉरी स्टेनोथर्मल होते हैं। स्टेनोथर्मल का मतलब होता है जो जिसके कम एक्चुअल में टेम्परेचर पर सहन कर पाए। अब ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ा था उसके बाद में कोरल भी डिस्ट्रॉय हो सकता है। तो ये सब टिपिंग एलिमेंट्स हर चीज़ की अपने आप में एक टिपिंग पैटर्न है। तो यदि ग्लोबल लेवल का सी स्तर, जल स्तर भी बढ़ रहा है यदि मान लीजिए, तो हो सकता है कई बार ऐसा भी हो सकता है कि जो कोरल्स हैं जहाँ पर काफ़ी बड़े स्तर पर बहुत सारी फिशेस डिपेंडेंट है, क्योंकि कोरल जो होती हैं या जो प्रवाल भित्ति हम कहते हैं, मान के चलिए सीधे ऑक्सीजन दे रही है, सीधा सपोर्ट सिस्टम है बाकी जलीय जीव जंतु के लिए, वो डिस्टर्ब हुआ तो पूरा इकोसिस्टम डिस्टर्ब हो सकता है। तो इस तरह का ये काफ़ी बड़ा एक आर्टिकल भी था, लेकिन आपको आई थिंक टिपिंग पॉइंट क्या होता है वो मैंने आपको समझा दिया, जो कि एक बेसिक आप लोग यार याद रखना, ठीक है। इसके बाद में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, सोलह मार्च से नए बैच प्रारंभ हुए, इस तरह से बैच प्रारंभ होते हैं और अनअकैडमी पर आप घर बैठे कंप्लीट तैयारी कर सकते हो। बिलीव मी, इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से चीज़ें आप कवर कर पाओगे। सारा कंटेंट आपको जो है आप लाइव पढ़ सकते हो, रिकॉर्डेड सेशन पढ़ सकते हो, अपनी इच्छा के अनुसार पढ़ सकते हो, टॉपिक वाइज पढ़ सकते हो, आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे, प्रैक्टिस सेशंस मिल जाएंगे, सारा सपोर्ट मिल जाएगा। मतलब काफ़ी कम प्राइसेस में सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, सीधा ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट ले सकते हैं। और कोड आपको पता है S G Y T one zero, इस डिस्काउंट कोड के साथ आप लोग जो है डिस्काउंट लें, सीधा बीस परसेंट डिस्काउंट चल रहा है। और आगे भी यदि कभी भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो you can use the code S G Y T one zero. उन लर्नर्स के लिए जिनको नेक्स्ट ईयर एग्जाम देना है उनके लिए भी बैच प्रारंभ हो रहे हैं, ठीक है। अब बात करेंगे हम African Carbon Market Initiative. अब ये क्या है African Carbon Market Initiative, बड़ा इंटरेस्टिंग है सर ये भी। होता क्या था, एक कार्बन क्रेडिट का कॉन्सेप्ट आपने सुना होगा पहले। अब कार्बन क्रेडिट को थोड़ा सा हम आसान पहले समझ लेते हैं, तब आके ये टॉपिक हमें समझ में जाएगा। जैसे मान लीजिए कि बढ़ते समय में हमें मालूम है कि कार्बन का उत्सर्जन आप कर नहीं पाओगे, है ना। अब आफ्टर ऑल ये क्योटो वगैरह के ऐसे प्रोटोकॉल्स आए तो बड़ी समस्या थी। तो इसमें क्या हुआ, इसको समझना थोड़ा ध्यान से, कि जैसे मान लीजिए कार्बन क्रेडिट के अंदर ये होता है कि उदाहरण के तौर पे आप एक ऐसी कंपनी है, ठीक है, अब कंपनी है और आप कोई एक पावर प्लांट चला रहे हैं, ठीक है। अब वो पावर प्लांट चल तो रहा है, लेकिन आपने देखा कि यार वो कोयला पहले बहुत उत्सर्जन कर रहा था। अब आपने उसमें टेक्नोलॉजी अपनाई, आपने जो है फॉर एग्जांपल ग्रीन टेक्नोलॉजीज अपना के उत्सर्जन उसका रोक दिया। मतलब आपने X amount of C O two जो पहले निकल रहा था, पहले निकल रहा था, उसको आपने मान लीजिए ठीक कर दिया। या ऐसा भी हो सकता है कि कहीं पर जाकर आपने ऐसा इन्वेस्टमेंट किया किसी सरकार में, किसी स्टेट में, किसी कंट्री में, जो कि कार्बन एमिशन को रोक रहा है। तो जितना आप कार्बन एमिशन रोक रहे हो उतना आपको एक तरह से क्रेडिट मिलेगा। उदाहरण के तौर पे एक टन CO2, एक टन CO2 आपने एमिशन रोका तो वो एक क्रेडिट आपको मिल गया। मतलब अब ये है कि आपको एक एक अमाउंट मिल गया क्रेडिट, उसको आप ट्रेड कर सकते हो। अब मान लीजिए उदाहरण के तौर पे फॉर एग्जांपल आपका उद्योग है, वो बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है, मतलब कार्बन मतलब उत्सर्जन कर रहा है वो, अब आज की कंडीशन में उत्सर्जन यदि आप करोगे, मतलब कार्बन निकलेगा तो वो तो ग्लोबल वार्मिंग की तरफ जा रहा है, तो लोग तो मुद्दा उठाएंगे। तो आपने क्या किया कि आप मान लीजिए कि 10 टन CO2 जो है आपका कार्बन जो प्लांट है वो एमिट कर रहा है, तो आप क्या करिए उतने ही बदले में कहीं जाकर उतना इन्वेस्टमेंट कर दो, 10 टन CO2 रोक दो कहीं दूसरी जगह प्लांट लगा के, एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं। तो इससे आपको एक बेसिक आइडिया लग जाएगा कि क्रेडिट है जिससे एक तरह से कोई कंपनी यदि कहीं इन्वेस्ट कर रही है और उतना उत्सर्जन रोक रही है तो उसको उतना क्रेडिट मिल जाएगा। या फॉर एग्जाम्पल क्रेडिट ऐसा भी मिल सकता है जैसे मान लीजिए आपने इन्वेस्टमेंट किया और आपने एक्स अमाउंट का मतलब 100 टन CO2 रोकने से बचा लिया, तो 100 टन आपके लिए क्रेडिट हो गया। अब 100 टन को आप अपने यूज कर सकते हो कहीं पर, मतलब इनडायरेक्टली क्या है कि ग्रोथ भी हम रोकने नहीं देना चाह रहे हैं और साथ में वो ग्रोथ ऐसी हो कि हम ग्रीन एनर्जी की तरफ शिफ्ट हो जाएं, एमिशन कम कर पाएं। तो ऐसे ही अभी अफ्रीका से संबंधित न्यूज़ थी कि African Carbon Market Initiative, इसमें क्या हुआ था कि एक नया इनिशिएटिव लॉन्च हुआ था, मतलब जिसमें कार्बन क्रेडिट की व्यवस्था रखी गई थी। और ये कब हुआ था, सीओपी यूएनएफ ट्रिपल सी की जो मीटिंग हुई थी। अब देखो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज जो होती हैं एक्चुअल में क्या है, जिनका बेसिक नहीं है वो ध्यान रखना, यूएनएफ ट्रिपल सी मतलब ये एक तरह से हमने क्लाइमेट चेंज से संबंधित एक कन्वेंशन बनाया था कि अब हमें जो है क्लाइमेट चेंज से संबंधित ऐसे इनिशिएटिव्स लेने पड़ेंगे। तो इस तरह से इसकी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हुआ करती है, मतलब इन द सेंस कि सीओपीज मतलब वो जो मेंबर्स हैं जो सब बैठ के मिल के एक जगह मीटिंग करेंगे और ये सारे इनिशिएटिव्स लेंगे। इसी में वो क्योटो प्रोटोकॉल आया, पेरिस एग्रीमेंट आया, सब इसी के अंतर्गत आते हैं। अब एक्चुअल में समझ आते नहीं है कई बार, इसके बेसिक्स ना हो तो। तो अभी मैंने क्या डिसाइड किया है कि ये उसी के अंदर का इनिशिएटिव है। इस बार जब ये इजिप्ट में मीटिंग हुई थी, सीओपी जो हुआ था 27 वाला, इसके पहले 26 वो ग्लासगो में हुआ, तो ऐसा होता रहता। तो मैंने डिसाइड किया कि मैं एक सिंगल इसका वीडियो बनाऊंगा जिसमें सारे सब कुछ इनिशिएटिव्स कवर करेंगे हम इस बार के 27 रोड के, क्योंकि क्या है ऐसे रैंडम पढ़ते हैं तो एक दो याद रहते हैं, एक दो भूल जाते हैं। ये वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है ना उसमें sudarshan gurjar करके एट द रेट होगा, उस चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। वहाँ पे एक ही इसका एक वीडियो मैं बहुत जल्दी डालूंगा, इसका भी बायोडाइवर्सिटी वाला जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हुई है, मतलब एक जगह ही आपको सारे इनिशिएटिव्स मिल जाएंगे, तो ऐसे परेशान नहीं होना पड़ेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कुछ ही दिन में मैं प्लान कर रहा हूँ, अभी टाइम लगेगा लेकिन मैं एग्जाम के पहले ज़रूर दे दूंगा उसको, ठीक है। तो उसी मीटिंग में ये एक इनिशिएटिव लिया गया था, African Carbon Market Initiative. इसमें क्या है, इसमें कुछ नहीं, सबसे पहले कार्बन क्रेडिट में आपको समझा रहा था, पहले वो समझ लेते हैं फिर अपन आगे बढ़ेंगे कि कार्बन क्रेडिट क्या एक स्पेशल परमिट है। परमिट वाली बात, जैसे मैं आपको कह रहा था ना कि आपने आपका एक्स अमाउंट ऑफ कार्बन जैसे एमिशन कर रहे हैं आप, तो उतना ही यदि आप किसी में जाकर आप किसी कंट्री में किसी जगह पे ग्रीन एनर्जी में इन्वेस्ट कर देते हो और उतना आप बचा लेते हो। जैसे मान लीजिए एक प्लांट आपने किसी जगह ओपन किया जो यदि कोयले से चलता तो एक्स अमाउंट CO2 निकालता, लेकिन आपने उसमें मान लीजिए बायोडीजल वगैरह यूज करके उतना उत्सर्जन जो है कम करा दिया। तो कम करने से ये हुआ इनडायरेक्टली कि आपको एक परमिट मिल गया कि उतना यदि आपने एक्स अमाउंट में दूसरे देश में कम करा है एमिट तो आप अपने लिए कर सकते हो ऐसा। That gives the user और buyer Express right to emit a given amount of, देखो आप समझ रहे हो, अधिकार दे रहा है CO2 का उत्सर्जन करने का, जो कि आज के टाइम पे CO2 आप एमिट नहीं कर पा रहे हो, बट आपको अब कब कर रहे हो, आपको परमिशन मिल रही है कब करने की, जब उतना ही अमाउंट कहीं और आपने इन्वेस्ट किया हो। तो यदि इस तरह की व्यवस्था अफ्रीका में शुरू हो जाती है तो क्या होगा, दोनों फायदे हैं। वहां की लोकल इंडस्ट्री को एकदम रुकावटें नहीं आएगी CO2 उत्सर्जन करने में, क्योंकि उतना ही अमाउंट में वो फिर कहीं पर क्या करेंगे, कहीं पर इन्वेस्ट कर देंगे तो उतना उनका विकास नहीं रुकेगा। या कोई दूसरी कंट्री का भी, देश का भी व्यक्ति आके वहां इन्वेस्ट करेगा उतना, तो उसको महत्व मिलेगा, उसका क्रेडिट मान्य होगा, वो अपने देश में फिर जो है जो इन करेंटली जो इंडस्ट्रीज चल रही है उसको बढ़ा सकेगा। क्योंकि हो सकता है वहां ज़्यादा कार्बन उत्सर्जन लिमिट यदि सेट हो गई तो उससे ज़्यादा यदि नहीं कर पा रहा है वो एमिशन, तो यहाँ के क्लीन एनर्जी में इन्वेस्ट करे और आप उतनी परमिशन वहां ले लो। तो यदि इस तरह से मतलब एक तरह से अफ्रीका का विकास करने का हम लोग प्रयास कर रहे हैं, इसके तहत इन्होंने ये व्यवस्था लाई थी। ज़्यादा इसमें डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, आपको कहानी क्या याद रखनी है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के हिसाब से कि African Carbon Market Initiative किसके अंतर्गत आया, तो COP twenty seven UNF triple C का है। कंफ्यूजन क्या हो सकता है, बायोडाइवर्सिटी का सीओपी पूछ सकता है वो, कॉप ट्वेंटी सिक्स पूछ सकता है ग्लासगो, नहीं, ध्यान रखना ये फिलहाल अभी यहाँ पर इनिशिएटिव वाली जो बात थी वो इजिप्ट में जो हुआ था वहां पर ये निकली हुई है बात। इसमें क्या था कि ट्रेडिंग करने की स्थिति में आई थी कि काफ़ी ज़्यादा जो है कंट्रीज या कंपनीज जो हैं इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, इनडायरेक्टली अफ्रीका के उस रीजन को थोड़ा सा बढ़ाना है और कुछ नहीं, सिंपल। तो आ, बहुत ही कम परसेंटेज एक तरह से इसका कार्बन क्रेडिट वाली व्यवस्था अफ्रीका में अब तक देखी गई थी, लेकिन इसको अब बढ़ावा दिए जाने की व्यवस्था है, ग्लोबल लेवल पर लेकर आने की व्यवस्था है, ठीक है। अब इसके बाद में इसमें नो डाउट आप ये कह सकते हो कि अफ्रीका के जो लीडर्स वगैरह हैं ये सब आगे आएंगे और ये सब कुछ बेसिक कहानी है। इसका मेन उद्देश्य क्या है, वही चीज़ कि पूरा जो दुनिया है वो इनडायरेक्टली क्लाइमेट एक्शन की तरफ बढ़े। ऐसा ना हो कि अफ्रीका भी अब सोचे कि अरे हम तो जो अभी डेवलप नहीं हुए हैं तो हमको तो जो है अभी सब हम कोयले से ही करेंगे। तो हम क्या चाह रहे हैं कि आप डेवलपमेंट करिए, लेकिन अब आपके पास यदि कोई आएगा भी, मतलब कोई इंडस्ट्री भी ओपन कर रहा है तो एटलीस्ट ऐसी ओपन करेगा जिसमें कार्बन जो है उत्सर्जन कम होगा। अब वो एक तरह से अट्रैक्शन हो गया ना कि आप आओ अफ्रीका में करो इन्वेस्ट और वो भी क्लीन एनर्जी पे करो, तो उतना ही आपको अपनी कंट्री में एमिट करने की परमिशन मिल जाएगी। तो एक तरह से अच्छी व्यवस्था है। तो अपने लिए बेसिक याद रखना कि ये कार्बन इनिशिएटिव कहाँ पर आया, किस तरह से आया, ठीक है। बाकी ज़्यादा थ्योरी में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। Next one is Aceclofenac. आपने कुछ दिन पहले अभी ये वैसे भी ध्यान रखना, इस बार बहुत न्यूज़ में है ये गिद्ध जो है, गिद्ध का मतलब यहाँ पर जितनी ज़्यादा ये आप लोग देख रहे हो कि वल्चर्स वगैरह, पहले आपको पता था कि क्या हुआ, एक ड्रग आपने सुनी होगी डाइक्लोफिनेक, ड्रग वो वाली ड्रग नहीं है ना, वो तो ड्रग्स बोलोगे आप, दवाई डाइक्लोफिनेक पेन किलर होती है असल में, दर्द को कम करती है। तो इसका इस्तेमाल ह्यूमंस भी कर रहे होते हैं, और मान लीजिए कोई जानवर बीमार पड़ा तो पशुपालन में कोई गाय भैंस कभी कोई दिक्कत हुई तो उसको भी दे दिया जाता था।
अब डाइक्लोफिनेक खाया उसने, डाइक्लोफिनेक खा लिया, दर्द बंद हो गया, गाय अच्छी हो गई, भैंस अच्छी हो गई, भैया पशुपालन बढ़िया हो गया। किसी दिन लाइफ साइकिल में जब उसकी डेथ होती है तो डेथ होने में अब देखो डाइक्लोफिनेक दिया तो वो तो शरीर में कहीं ना कहीं उसके तत्व रहेंगे, उसको गिद्धों ने खा लिया। अब गिद्ध मतलब वल्चर्स, ये स्कैवेंजर्स हैं अपने लिए, ये आखिरी में खाते ही हैं। अब वो मांस को जब खाएंगे तो डाइक्लोफिनेक शरीर में उनके चला गया। अब उनकी किडनी फेलियर और ये सारी समस्याएं आपने सुनी होगी, यदि आप upsc की तैयारी कर रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं आप सुन ही लेते हैं कहानी को। नेक ड्रूपिंग एक बीमारी थी, गर्दन लटक जाना। तो ये देखो ड्रग कौन सी थी, वो डाइक्लोफिनेक। फिर यदि आप लोग थोड़ा सा ध्यान दें तो फिर धीरे धीरे डाइक्लोफिनेक को बैन कराया गया, क्योंकि भैया ये सब चीज़ें आफ्टर ऑल आगे की फूड चेन को डिस्टर्ब कर रही है, क्योंकि वल्चर्स का होना भी इस नेचर में बहुत ज़रूरी है फूड चेन में, अब वो नहीं रहेंगे तो कैसे काम बनेगा। तो ऐसी Aceclofenac की भी बात आई है कि भैया ये भी उतनी मतलब अच्छी व्यवस्था नहीं है, आप जो सोचो कि अब मैं Aceclofenac वगैरह यूज़ कर लूँ तो। तो इंडियन वेटनरी जो रिसर्च है इंस्टीट्यूट है, उन्होंने डिमांड की है कि आप Aceclofenac को भी जो है कैटल्स को देना बंद करें, बैन करें, क्योंकि वो चीज़ एक्चुअल में फाइनली मतलब नॉर्मली यदि आप देखोगे तो वो शरीर में रह रही है, और फिर वो क्या है एक तरह से आप कह सकते हो कि आगे जाके वल्चर्स पे यदि बात आएगी तो वो फिर वापस उनको वो इशू क्रिएट हो सकता है। तो एक्सीडेंटल पॉइजनिंग देखने को मिलेगी वल्चर्स में after they fed on carcass of cattle injected with it, मतलब इसकी स्थिति जो है ये देखी गई है। तो Aceclofenac से भी ये इशू बताया जा रहा है। तो कल को prelims में आपसे पूछे कि डाइक्लोफिनेक के जैसे Aceclofenac भी इसके इशूज़ हैं क्या, तो हाँ ध्यान रखना, नहीं तो फिर पता है क्या होगा, हमने तो डाइक्लोफिनेक ही पढ़ा था और फिर हमने तो देखा नहीं, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, क्योंकि डाइक्लोफिनेक में देखा था कि बहुत ड्रास्टिक लेवल पे भैया बदलाव आया था, वल्चर्स की पॉपुलेशन एकदम कम हो गई थी सर पूरे एशिया के क्षेत्र में। तो ऐसी Aceclofenac के भी याद रखना, ये भी है। वैसे मेलॉक्सिकम जो है एक अल्टरनेट माना जाता है, ये थोड़ा ध्यान रखना इसका डाइक्लोफिनेक। सो पेन किलर जो है वाटर बफेलोज वगैरह जैसे मान लीजिए ट्रीटेड की जाती हैं, तो अब ये सब चीज़ें यदि किसी दूसरे में जाएंगे तो फिर प्रॉब्लम होगी, तो ये चीज़ ध्यान रखना। Aceclofenac has other safe alternatives available like meloxicam and tolfenamic acid, ये याद रख सकते हो आप, कल को अल्टरनेट के नाम पे एग्जाम में आ सकता है इसका अल्टरनेट क्या है, क्योंकि सब ये पढ़ते हैं कि ये खतरा खतरनाक है, ये खतरनाक है, तो फिर यूज़ क्या करोगे वो भी तो पता हो आपको। मतलब एज अ कलेक्टर मान लीजिए आपको बेसिक आइडिया तो है, पर भैया इसका अल्टरनेट भी तो पता होना चाहिए कि अल्टरनेट क्या होगा। तो टोल्फेनेमिक जो एसिड है वो भी याद रख सकते हो, और मेलॉक्सिकैम भी इसका अल्टरनेट है याद रखना। उसके बाद में ये हो गया, ठीक है, बाकी तो ठीक है। आफ्टर ऑल नॉर्मली हम लोग वल्चर्स को कंजर्व कर ही रहे हैं, केरला, कर्नाटक जैसे राज्य जो है अभी इनके वो न्यूज़ में भी था, तो मैंने एक वीडियो भी बनाया था इसी चैनल पे, आपको मिल जाएगा, जिसमें नाइन वल्चर्स हैं एशिया में, कौन से हैं, कौन से क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं, कौन से इंडेंजर्ड हैं, पढ़ लेना वो चीज़, ठीक है। सो वल्चर एक्शन प्लान 2020 से 25 का मेंशन ये क्या है कि ड्रग ऐसे जो टॉक्सिक जो भी रहेगी, तो drug control general of India to ban the veterinary use, its veterinary use, मतलब आगे अब ये और चर्चा में आपको देखने को मिलेगा, लेकिन ठीक है Aceclofenac भी अच्छी चीज़ नहीं है इतनी। Now we will discuss black corals. अब Black Corals, कोरल्स मतलब पता है ना अपने को, कोरल रीफ क्या होता है, आपको बेसिक पता होगा कि एक जीव है, एक निडेरिया ग्रुप का जीव होता है, पानी के अंदर जीव रहता है, जीव, जीव ऑर्गेनिज्म, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कोरल पॉलिप बोलते हैं। अब इसको खाना चाहिए होता है, खाना कहाँ से लाएगा, तो इसने दोस्ती कर ली जूजेंथले, जूजेंथले वाले एल्गी से। एल्गी क्या होती है, शैवाल, जो कि फोटोसिंथेसिस कर सकती है, प्रकाश संश्लेषण। तो इसने एल्गी को कहा कि मैं आपको सपोर्ट दे दूंगा, आप मुझे फूड और ऑक्सीजन सप्लाई करा दो। तो ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में ऐसे कोरल्स बनते हैं। अब ये फोटोसिंथेसिस के दौरान ऑक्सीजन भी रिलीज होता है, जैसे पेड़ कैसे होते हैं, तो ऑक्सीजन आ गया तो आसपास पानी में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ेगी, तो जीव जंतुओं के लिए, मरीन ऑर्गेनिज्म के लिए भी कोरल रीफ्स काम के हो जाते हैं। तो ये बेसिक्स हमें पता होने चाहिए, जनरली हम इन्वायरमेंट में पढ़ते हैं। तो ऐसी न्यूज़ थी कि भाई पांच नई स्पीशीज़ Black Corals की जो है 760 मीटर गहराई में जो है रह रही है ऑस्ट्रेलिया के क्षेत्रों में, और ये सारी कहानी। खैर अपने लिए ये न्यूज़ ज़्यादा काम की ऐसी नहीं है, लेकिन Black Corals क्या होती हैं वो चीज़ अपने को पता होनी चाहिए, ठीक है। तो Black Corals में सबसे पहली चीज़ कि कल को कोई बात याद पूछे आपसे तो ये ध्यान रखना, ये पानी की डेप्थ में मिलेंगी आपको, सबसे पहली चीज़ तो, ठीक है, गहराई में मिलेगी, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। दूसरी चीज़, इसका मतलब ये हुआ कि कल को अपने से कोई क्वेश्चन पूछे कि कोरल जो है वो शैलो वाटर के साथ डेप्थ में भी, तो हाँ, तो Black Corals जो है शैलो वाटर के साथ डेप्थ में भी आपको देखने को मिल सकती है। This is the first statement जो कि आपको prelims के लिए याद रखना पड़ेगा, ठीक है, पहली बात। इसके बाद में क्या कह रहा है वो, अब इतना नीचे जैसे ही आप रहोगे, नीचे जैसे रहोगे तो कई बार फोटोसिंथेसिस एक्टिविटी तो होनी नहीं है, फिर ऐसे कैसे हो जाएगी, तो फिर कैसे फूड मिल रहा है उस कोरल को? कोरल को जो जो एक तरह से ऑर्गेनिज्म है, अब वो एल्गी तो है नहीं जूजेंथेले बोले, तो अब इसको कैसे फूड बनेगा? तो they are filter feeders. Filter feeder क्या होता है? फिल्टर फीडर का मतलब ये है कि बैठे हैं, पानी के साथ तैरता हुआ कोई जीव आ रहा है, वो बिल्कुल आपके पास आ जाएगा, आपने उसी को फीड कर लिया, ठीक है, मतलब आपको जाना नहीं है वहाँ पे, वो खुद ही आ जाएगा, फिल्टर होकर पानी के साथ ही आ रहा है, बढ़िया आपके साथ गुजर रहा है। और यहाँ से तो इधर छोटे छोटे जो जो मान लीजिए फॉर जू प्लैंकटन्स हैं, जू प्लैंकटन क्या होता है? जू प्लैंकटन मतलब जो बिल्कुल छोटे छोटे जीव ऐसे जो हर्बीवोर होते हैं, शाकाहारी होते हैं एक्चुअल में, जो फाइटोप्लैंक्टन्स वगैरह को खा के अपना जीवन व्यतीत कर रहे होते हैं। तो जू प्लैंक्टन्स को खा रहा होता है, मतलब एकदम छोटा पार्टिकल है, छोटा ऑर्गेनिज्म है, एक तरह से जीव है जिसको खा रहा होता है ये दूसरा जीव, मतलब कोरल। तो कोरल किस पर आधारित है? तो जू प्लैंक्टन पर रहेंगे, ठीक है, क्योंकि ऊपर होता तो एल्गी वगैरह से काम हो जाता है, फोटोसिंथेसिस से भोजन मिल जाता उसको। अब ये जू प्लैंक्टन को ही खा रहा है। ऐसा माना जाता है कि बहुत पुराने हैं ये, मतलब जो अभी ऑस्ट्रेलिया में मिले हैं चार चार हज़ार साल पुराने हैं। मतलब कुछ तो ऐसे भी हैं कि जिन्होंने मास एक्सटिंक्शंस को भी, इवेंट्स को भी सर्वाइव किया है। मतलब ये जो बदलाव होते हैं ना बड़े लेवल पे कि भाई ग्लोबल वार्मिंग हो रही है जैसे, या हमारी नॉर्मली भाषा में क्या पृथ्वी का विनाश हो जाएगा। पहले जो है आइस एज आया था, फिर आइस एज खत्म हुआ, डायनासोर चले गए, ये चले गए, फिर एक नया ये पुनर्जीवन आया है, फिर ये खत्म हुआ। तो ऐसे तीन चार बार के एक्सटिंक्शन जो हैं कोरल्स, मतलब बहुत पुराने पुराने कोरल्स भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। पर खैर ठीक है, तो आप लोग थोड़ा ध्यान रखना कि ब्लैक कोरल मतलब गहराई में मिलने वाला जू प्लैंक्टन्स है, ऑस्ट्रेलिया में मिला है, बेसिक बात याद रखना। अब होता क्या है कि ये वही ज़्यादा काम के हैं, ज्वेलरी वेलरी बनाने में काम आते हैं, तो फिर बस उसका थ्रेट हो गया, लोग उसका शिकार कर रहे हैं, शिकार मतलब उसको फिर इलीगल उसकी हार्वेस्टिंग कर रहे हैं और क्या। अब इतने पुरानी चीज़ों को यदि ऐसे जाने देंगे तो कैसे काम बनेगा, तो ये सारी कहानी है। उसके बाद में fish and invertebrates feeds and hide from the predators. भाई बहुत सारे जीव जंतुओं के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसके अंदर छुप जाते हैं वो, उनका लाइफ जो है एक तरह से फूड चेन बरकरार रहती है, नहीं तो हर कोई फिर आके उनका भक्षण कर लेगा। तो एक तरह से बहुत सारे जीवों के लिए सपोर्ट सिस्टम है। अब आप ये भी कह सकते हो कि इतनी लंबी लाइफ स्पैन है तो उनकी भाई एवोल्यूशनरी हिस्ट्री भी हम लोग देख सकते हैं हमारी अर्थ की, तो बहुत ही मदद ही कर रहे हैं इसका होना, लेकिन कई बार इलीगल हार्वेस्टिंग इसके लिए थ्रेट बना हुआ है। सो कलरफुल और ब्लैक कलर का सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि आप ये कह सकते हैं कि एक जो है वो ऑटोट्रॉफ की कंडीशन में आ रहा है और दूसरा जो है वो कंज्यूमर में आ रहा है। मतलब सीधी सी कहानी है कि former is an autotroph and the latter is a consumer. मैंने अभी वही समझा रहा था कि ऊपर रहता तो फोटोसिंथेसिस एक्टिविटी रहती, मतलब एक तरह से खुद भोजन बनाने के प्रोसेस हो रहा है एज अ कोरल रीफ, पूरे वर्ल्ड को देखें हम, और यहाँ खुद भोजन नहीं बना रहा है, ये कंज्यूमर है, ये फिल्टर फीडर पे आ रहा है, जू प्लैंक्टन खा रहा है। ये डिफरेंस है। तीन बातें याद रखना, गहराई में मिलेगा, जू प्लैंक्टन पे काम करेगा, बहुत पुराना भी है, और ये सारी बातें हैं। डिफरेंस, एक ऑटोट्रॉफ है, एक स्वपोषी है और एक जो है उपभोक्ता है सीधा, ठीक है। विषम स्वपोषी हो गया और एक परपोषी कह सकते हो, या एक तरह से आप कह सकते हो कि एक उत्पादक हो गया और एक उपभोक्ता हो गया, ऐसा वर्ड भी यूज कर सकते हो। क्योंकि कलरफुल, जो कलरफुल होती है हमारी, वो क्या होती है, शैलो वाटर में रहती हैं, और वो एल्गी के कलर पिगमेंट्स के कारण अलग अलग कलर आपको उस कोरल का दिखाई देता है। आगे बढ़ते हैं, Biomass Co-firing, अच्छा टॉपिक है। पहली बार पढ़ोगे तो फिर लगेगा कि यार ये क्या आ गया है, कहाँ से आ गया है, ऐसे तो मैंने पहली बार ही सुना है। देखते हैं, समझते हैं क्या कहना चाह रहा है भाई ये।
तो Biomass Co-firing, ठीक है, को फायरिंग, को फायरिंग, को का मतलब क्या होता है? किसी के साथ में, सुना होगा आपने, है ना। तो सीधी कहानी है कि अभी हम लोगों ने एक ऐसी मेथड अपनाई है। अब देखो पहले क्या होता था, इलेक्ट्रिसिटी बनाओगे तो कैसे बनाओगे, कोयला जलाओगे पहले, पहले कोयला जलाओगे, कोयले से हीट एनर्जी मिलेगी, हीट एनर्जी से पानी गर्म करोगे, स्टीम बनेगा, स्टीम से फिर टरबाइन चलाओगे और बिजली बनाओगे। प्रोसेस समझ रहे हो? कोयले ने हीट दी, पानी गर्म किया, स्टीम बना, भाप जलवाष्प से आपने टरबाइन चलाया, बिजली बन गई। अब दिक्कत कहाँ थी, कोयले जलाने में, उत्सर्जन कर रहे हो ना आप, तो कोयले की जगह यदि मैं और कुछ यूज़ करूं तो थोड़ा सा कंपेरेटिवली आप कह सकते हो कि प्रदूषण वगैरह जो है कम करने के लिए। तो बायोमास में हमने एक ऐसी मेथड निकाली कि जो क्लीनली कन्वर्टिंग बायोमास है, मतलब क्या, अब हम बायोमास को यूज़ कर रहे हैं ताकि हम इलेक्ट्रिसिटी बना सकें। कैसे? कुछ नहीं कर रहे हैं हम लोग, जो कोल बॉयलर्स होते हैं उनमें वहां पर हम लोगों ने पार्शली कुछ हिस्सों में जो फ्यूल यूज़ किया है या जो कोयले की जगह कुछ दूसरी चीज़ यूज़ की है वो बायोमास यूज़ किया है। Biomass Co-firing साथ में, मतलब कोयला तो है पर कुछ उसमें हमने एडिशन मिलाना शुरू कर दिया ताकि जो जितना कार्बन एमिशन हो रहा था वो कंपेरेटिवली कम हो। जो जैव भार है बायोमास, उसको हम यूज़ कर रहे हैं, मतलब इनडायरेक्टली हमें थोड़ी सी क्लीन एनर्जी की तरफ जाना है। मतलब ये है कि ऑल थर्मल पावर प्लांट्स में सेंटर ने डायरेक्शन दिए हैं, बोला गया है कि कंट्री टू इंश्योर पाँच परसेंट जो है आपको को फायरिंग करनी पड़ेगी along with the coal by October 2022 तक। मतलब ये कहानी थी कि सारे जितने भी अब पावर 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 प्लांट्स हैं उनमें थोड़ा सा आप कोयले के अलावा भी बायोमास डालिए ताकि एकदम थोड़ा सा एमिशन को हम कम कर पाएँ। जैसे एथेनॉल ब्लेंडिंग नहीं कर रहे हैं हम लोग, एथेनॉल ब्लेंडिंग क्या है ये भी वीडियो देख सकते हो, ये at the rate SudarshanGurjar आपको टाइटल मिलेगा। खूब सब जितने करंट इश्यूज हैं एक्चुअल में आप देखोगे काम काम के वहाँ भी हैं, अब उसको भी पढ़ सकते हो डिटेल में। हाइड्रोजन जो होता है, हाइड्रोजन सेल क्या है या ग्रीन हाइड्रोजन क्या है, ठीक है, ये एथेनॉल ब्लेंडिंग क्या होता है, ये सब पढ़ाया हुआ है मैंने, पढ़ लीजिएगा आराम से आप लोग। तो सेंटर ने ये डिसाइड किया है कि तो ये ये शब्द याद रखना कि Biomass Co-firing क्या होता है, तो कोयले के साथ आप बायोमास को मिला रहे होते हो ताकि एमिशन को थोड़ा सा हम लोग कम कर सकें, ठीक है। इससे क्या होगा कि कोल सप्लाई वाली जो कटिंग वाली व्यवस्था है, कोल सप्लाई पर भी हम लोगों का थोड़ा सा जो है एक तरह से आप कह सकते हो कि इशू जो बना हुआ है भाई कोयले की कमी जो है यदि है होगी तो उस पर हम थोड़ा सा काम कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद में ऑल थर्मल पावर प्लांट जो एनसीआर रीजन में उनको जो है एक तरह से आपको बायोमास मैन्युफैक्चरिंग वाली व्यवस्था वो भी लगानी पड़ेगी, तभी तो बायोमास आप ले पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इसी के लिए आ, हमने एक मिशन बना लिया है, mission on use of biomass in thermal power plant, Samarth, जो कि एक तरह से हम को फायरिंग से रिलेटेड बात कर रहे थे ना, तो ये मिशन के तहत हमने करने कर लिया। तो देखो ये तो एक एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि समर्थ क्या है, समर्थ मिशन का संबंध किससे है, तो को फायरिंग से है, ठीक है। Biomass Co-firing, कोयले के साथ आप बायोमास मिलाकर जो है वो कर रहे हैं। इससे क्या होगा कि अब देखो इसका कनेक्शन देखो, बायोमास जैसे स्टबल बर्निंग है तो स्टबल बर्निंग खुले खेत में आग लग के फिर प्रदूषण कर रहा होता है। अब यहाँ कंट्रोल्ड वे में करोगे आप, रेगुलेटेड वे में करोगे, तो स्टबल बर्निंग आप के लिए स्टबल्स लेके आओगे तो किसानों को भी फायदा है भाई, उनको थोड़ा सा एक मॉनेटरी सपोर्ट हो जाएगा। तो ये भी एक तरह से आप उधर एयर पॉल्यूशन का फायदा कर रहे हैं। स्टबल बर्निंग मतलब समझ गए ना, जो पराली कहते हैं, जी हाँ, जो वीट रेसिडुअल होता है उसको जब जला देते हैं खेत में हम लोग, तो this helps in the reduction of air pollution in the north west region of our country and also helps in the income generation of farmers. कि उत्तर भारत का उत्तर वाला जो क्षेत्र है वहाँ पर हम लोगों को ये वाले क्षेत्रों में हम लोगों को जो है प्रदूषण जो फैल रहा था उससे भी बचत मिल जाएगी और फार्मर्स से हम लोग वो ले पाएंगे, तो थोड़ा बहुत मॉनेटरी सपोर्ट भी हो जाएगा। बायोमास मतलब यही तो सब चीज़ें डालनी है हमें उसमें, ठीक है। और समर्थ वाले प्रोग्राम को याद रखिएगा। अगला है भैया बड़ा काम का ये, जैसे मैं थोड़ी देर पहले कह रहा था ना कि ऐसे इनिशिएटिव्स अक्सर आते रहते हैं ना, तो थोड़ा ध्यान रखना, मतलब इनकी एक अलग लिस्ट बना लेना। हालांकि सी ओ पी ट्वेंटी सेवन के सारे इनिशिएटिव्स मैं आपको पढ़ा दूंगा, बट ये थोड़ा सा ध्यान रहे। खैर, तो Just Energy Transition Partnership क्या होता है, इसको आप जरा हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहली चीज़ तो न्यूज़ में था, वो अपन बाद में देखेंगे। नाम से समझ लो कि क्या है ये। जैसे सी ओ पी ट्वेंटी सेवन था अपना, वैसे ही जो है सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स ग्लासगो में ये चीज़ आई थी। पहला क्वेश्चन तो लिख ही लो, सी ओ पी ट्वेंटी मतलब U N F triple C का कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का ही ये कनेक्शन है, ग्लासगो में आया, ये U N F triple C से रिलेटेड रहेगा पहली चीज़, मतलब उसके तहत आया है ये। लेकिन ये इनिशिएटिव जो है वो जी सेवन का है, याद रखना है ना, इनिशिएटिव जो है वो जी सेवन कंट्रीज का है। कमेंट सेक्शन में बताना कि जी सेवन कंट्रीज ग्रुप कौन सी है, मतलब जी ए सेवन ने अनाउंस किया है ये Just Energy Transition Partnership. अब ये क्या होता है Just Energy Transition Partnership, इसको समझो। कुछ देश ऐसे जो एनर्जी ट्रांजिशन में जा रहे हैं, मतलब क्या, ऐसे समझ लीजिए कि कुछ देश जो कि कोल वगैरह यूज कर रहे थे लेकिन अभी पूर्ण रूप से ग्रीन उस पर नहीं आए हैं, सारी चीज़ें उनकी ग्रीन उस पर नहीं आई। अब साउथ अफ्रीका हुआ, इंडोनेशिया हुआ, इंडिया हुआ, ऐसे कुछ देश हैं जो इस डेवलपिंग फेज में है, एनर्जी के डेवलपिंग फेज में है। तो जी सेवन कंट्रीज़ का ये मानना था कि हम लोग सपोर्ट करेंगे, फंडिंग वगैरह प्रोवाइड करेंगे, एक ऐसी पार्टनरशिप करेंगे आपके साथ, और हम प्रयास करेंगे कि ये जो ट्रांजिशन है थोड़ा जल्दी हो जाए आप लोगों से। अब उस ट्रांजिशन में ऐसा हो सकता है कि कोयले वगैरह का उत्सर्जन पे हम लोग रोक लगाएं, कोयले पे रोक लगेगी तभी हम एमिशन रोक पाएंगे। अच्छा, तो इसमें साउथ अफ्रीका सबसे पहले आया। साउथ अफ्रीका ने अपने अभी अपना इजिप्ट में प्लान भी दिया था कि जी सेवन के सामने कि भाई क्या ये ये करना चाहिए, इस तरह से कोयला हम लोग कम करेंगे। ऐसी इस साल ये न्यूज़ में था इंडिया से रिलेटेड कि इंडिया पर भी अब साउथ अफ्रीका, उसके बाद में उदाहरण के तौर पे यहाँ पर जो है मैंने लिखा हुआ भी है कि साउथ अफ्रीका के साथ साथ जो है ये देखो <clears throat> एक मिनट, यहां पर अब दिखेगा आपको कि जो जी सेवन के द्वारा Just Energy Transition Partnership दिखाई दे रहा है आपको, तो इसमें साउथ अफ्रीका के साथ ये इंडोनेशिया वाली जो कहानी, वियतनाम वाली कहानी, ये तीन देश जो थे ये लगभग लगभग तैयार हो गए कि भैया ऐसी पार्टनरशिप से मतलब जी सेवन हमें मदद करेगा और हम थोड़ा सा कोयले को कम करके या उत्सर्जन को कम करके इन सब चीज़ों पे जाएंगे। इंडिया पे जब बात आती तो इंडिया ने साफ कह दिया भैया कि भैया हम तो हमारे हिसाब से चलेंगे, हम हमारे हिसाब से चलेंगे इन द सेंस कि कुछ शर्तें हमारी भी होगी, मतलब एकदम से आप कोयला बंद नहीं करा सकते क्योंकि मोस्ट ऑफ द चीज़ें हमारी कोयले से अभी चल रही हैं और we are now in developing phase. एकदम से चीज़ें रोक दोगे तो शायद बहुत सारी चीज़ों पर प्रभाव पड़ जाएगा। तो कुछ बातें अभी इस तरह की चल रही हैं, इससे रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था ये। देखो कहानी कब की है, ग्लासगो, मतलब अभी का सीओपी से पहले वाले का है। तो पहले साउथ अफ्रीका और ये वियतनाम इंडोनेशिया की कहानी हुई, या भारत की बात थी, उसमें भारत की पार्टनरशिप में था कि भाई भारत को भी हम लोग वो जो करेंगे, भारत भी तैयार है लेकिन कुछ कुछ शर्तों के साथ। तो इससे रिलेटेड ये न्यूज़ में था, मतलब इसकी पहली लाइन पढ़ेंगे तो इसमें यही था कि ministry of power launched the national mission, ये वाला इसके पहले जो मिनिस्ट्री ऑफ पावर है has oppose the G seven nation, ठीक है, उनकी जो प्लानिंग थी कि Just Energy Transition Partnership हम करके plan of persuading India to start negotiation on the just energy transition partnership, इससे जो रिलेटेड नेगोशिएशंस थे कि आपको ये करेंगे हम ये करा देंगे कोयले से संबंधित, तो उन्होंने अभी फिलहाल अपोज किया है। अब ये क्या है, तो वो इनिशिएटिव आपको मैंने बता दिया, साउथ अफ्रीका के लिए स्पेशली लॉन्च किया गया था ताकि हम उनके डीकार्बनाइजेशन एफर्ट को जो है मतलब बेहतर कर सकें कि भैया जो कार्बनाइजेशन है उसको जो है रोक पाएँ, आ, मतलब कार्बन उत्सर्जन को रोक करके उस, उसका ट्रांजिशन कर दें हम लोग कि उसकी जो एनर्जी ट्रांजिशन है इन द सेंस कि हम उसको क्लीन एनर्जी की तरफ ले जाएं। It means that it aims to reduce the emission in the energy sector and accelerate the coal phase out process. This is the keyword. कोयले को हटाना है आपको सर, कोयले को हटाने में ये मदद कर रहे हैं, लेकिन यदि आप इंडिया में आके बोलोगे कि कोयला हटाओ जल्दी जल्दी तो कैसे काम करोगे सर, एकदम तो आप नहीं कर सकते ना, क्योंकि एक बार आपने पार्टनरशिप कर ली तो फिर उनकी सुनना भी पड़ेगा। तो इसलिए थोड़ा सा आ, मतलब ये था कि भाई नेगोशिएशन के दौरान कुछ चीज़ें अपोज भी की गई। तो आप अपने लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना कि ये कब आया, सीओपी 26 के द्वारा, मतलब कॉप 26 में यूएनएफ ट्रिपल सी किससे संबंधित तो है, लेकिन किसने लॉन्च किया, जो जी सेवन का इनिशिएटिव है, साउथ अफ्रीका, वियतनाम और इंडोनेशिया, ये तीन देशों में ये चीज़ एक तरह से अप्लाई हो गई है। तो ये एक तरह से इमर्जिंग तरीका है जिससे हम लोग एक तरह से फाइनेंसिंग व्यवस्था है डेवलप्ड कंट्रीज के द्वारा to support an energy transition in developing countries. तो डेवलप से डेवलपिंग को तरफ पैसा जा रहा है, डेवलप्ड, ये जी सेवन में डेवलप्ड नेशन ज्यादातर देख रहे हैं जो डेवलपिंग, अब एग्जाम में घुमा सकता है कि ये जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन जो है डेवलपिंग कंट्रीज के लिए, डेवलपिंग कंट्रीज को जो है फंड देना होता है डेवलप कंट्रीज को, ऐसा भी उल्टा सीधा बना सकते हैं स्टेटमेंट, तो थोड़ा सा ध्यान रखना। तो हम लोग शिफ्ट करना चाह रहे हैं, जो कि जो नॉन रिन्यूएबल फॉसिल्स वगैरह हैं उसको हम लोग रिन्यूएबल की तरफ ले जा रहे हैं, क्लीन एनर्जी की तरफ ले जाना है। तो नाम से समझ में आ रहा है जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन, ऊर्जा का ट्रांजिशन जहां कराना हो, कोयले से आपको क्लीन एनर्जी की तरफ ले जाना हो, वो व्यवस्था है ये, ठीक है। तो ये थोड़ा ध्यान रखना। नेक्स्ट वन है भैया Pongamia Pinnata.
अच्छा सवाल है, हर साल इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। आप कहोगे कि सर चीज़ तो बढ़िया लाए हैं। सर ये पेड़ है, इनफैक्ट ट्री है और पी फैमिली का ही, मटर सुना होगा, और इसको कई बार इंडिया बीच भी कहते हैं, इंडियन बीच, करुम ट्री भी बोला जाता है, मुल्लीकुलम ट्री भी बोला जाता है, पोंगम एंड पोंगम ऑयल ट्री भी बोला जाता है। ध्यान रखने सब नाम काम के हैं। क्यों जरूरत क्या है ऐसे पेड़ों को पढ़ने की? भैया बहुत ज़्यादा जरूरी है, बहुत फैला हुआ ट्री रहता है, कनोपी बहुत उसका फैला हुआ रहता है। उसके बाद में एक तरह से ड्राई फीचर है, मतलब ड्राई वाला मतलब इन द सेंस कि ट्रॉपिकल ड्राई फॉरेस्ट, अब शुष्क वनों की कैटेगरी में आता है ये। और अलग अलग सॉइल टाइप्स में आ, मतलब थोड़ी चट्टानी मिट्टी है, मतलब रॉक्स कंडीशन उसमें ज़्यादा है। उसके बाद में सैंडी भी है, सलाइन भी है, तो हर जगह लगभग जग जाता है। भारत के ईस्टर्न वेस्टर्न घाट के रीजन में लगे होते हैं ये पेड़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश के क्षेत्रों में। तो ये ज़रूरत क्या है सर? एक्चुअल में क्या हुआ है कि 2021 से 30 के बीच में यूएन के द्वारा ये एक ऐसा डिकेड बनाया जा रहा है स्पेशली कि जिसमें हम लोग हमारे इकोसिस्टम को क्या कर रहे हैं, रिस्टोर कर रहे हैं, हमारे पारिस्थितिक तंत्र को रिस्टोर करने में लगे हुए हैं कि हम लोग जो है थोड़ा सा पर्यावरण फॉरेस्ट का उसको ठीक कर पाएँ। उसमें ये पोंगम जो ट्री है उसने बड़ा जो है हाईलाइट हुआ है ये, क्योंकि बहुत सारे इन्वेस्टर हैं वो इंटरेस्ट उन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट जता रहे हैं इस ट्री को प्लांटेशन करने के लिए, इस ट्री का प्लांटेशन करने के लिए, इस इस पेड़ को लगवाने के लिए, क्योंकि इस पेड़ में बहुत सारी क्षमताएं हैं। एक तो कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन, कार्बन को सिंक करने की क्षमताएं कंपेरेटिवली बहुत ज़्यादा है बाकी पेड़ों से, ठीक है। मतलब 10 से 15 सालों में ही काफ़ी ज़्यादा बड़ी इसमें इतना ज़्यादा मतलब 700 किलो से भी ज़्यादा कार्बन को ये अपने आप में एक तरह से सिक्वेस्ट्रेशन कर सकता है 25 साल के अंदर, मतलब एक पेड़ की स्थिति पे यदि हम लोग देखें तो, तो ऐसे कितने ही टन्स आप लोग जो हैं कार्बन का उत्सर्जन को रोक, मतलब एक तरह से सिंक, कार्बन सिंक की तरह काम कर पाएगा, या जितना भी कार्बन है उसको एक तरह से ये ले पाएगा। तो ये पेड़ बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो कल को prelims में आ सकता है कि पोंगामिया जो है इंडिया में है ही नहीं, नहीं झूठ है, ये मिलता है ईस्टर्न वेस्टर्न घाट के रीजन में, नॉर्मल फॉरेस्ट एरिया में मिल जाएगा। कई बार पेड़ के किनारे लगाए, मतलब रोड के किनारे भी लगाए जाते हैं, नदियों के किनारे मिलते हैं ये, तटीय क्षेत्रों में भी कहीं कहीं इधर उधर कभी कभी मिल जाते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना, लेकिन ऑब्जर्वेशन रखना है ना, वेस्टर्न और ईस्टर्न घाट के क्षेत्रों में भी मिल जाएंगे। तो ये लगभग, क्योंकि क्या है सलाइन रीजन है, अलग अलग कंडीशन में सर्वाइव कर पाते हैं। ये तो हो गई इसकी खास बात सर्वाइवल की, लेकिन सर्वाइव कर रहा है तो ऐसा नहीं कि सिर्फ रह रहा है, इसके फायदे देख रहे हैं हम लोग, क्या है, कार्बन उत्सर्जन कर पा रहे हैं सर काफ़ी बड़ी मात्रा में, ये चीज़ों को ध्यान रखना है हम लोग, ठीक है। मतलब 25 साल में काफ़ी बड़े स्तर पर कार्बन, और इतना ही नहीं और भी सुनिए क्या, ये जो करंजा करं, करंजा करंजा नाम भी बोलते हैं इसको हम लोग, करंजा करंजा नाम भी याद रखना, पोंगा ऑयल भी याद रखना, ये सारे ऐसे नाम है सब इसी के। बड़ा yellowish orange to brown colour का एक इसका ऑयल आपको देखने को मिलता है। सीधी सी कहानी है, बायोडीजल, बायोडीजल, बायोडीजल। तो ये बायोडीजल का में भी इसका इस्तेमाल, मतलब जत्रोफा त्रोफा से भी बढ़ के कोई चीज़ और भी आप याद रख सकते हो। सो ये अपने आप में एक तरह से कह सकते हो कि आ, हालांकि इसके मेडिसिनल यूज़ भी हैं, ठीक है, आयुर्वेदिक वगैरह भी इसका यूज़ है, लेकिन बायोडीजल से भी आप याद रख सकते हो, बायोडीजल भी प्रोडक्शन इससे किया जा सकता है, ठीक है। बायोमास जो इसका वेस्ट निकलेगा उससे भी बायोडीजल वगैरह भी बना सकते हैं। फर्टिलाइज़र वगैरह भी जो है उसके जो सीड्स हैं वो फर्टिलाइजर, मतलब इसका यूज़ फर्टिलाइज़र में भी है, बायोमास में भी है, कार्बन को सिंक करने में भी है। तो मतलब समझ रहे हो आप कि इसका इन्वेस्टमेंट करना कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ये बायोगैस प्रोडक्शन भी हो गया, बहुत सारी चीज़ें हैं, इसका बहुत फ़ायदा है। तो ये पेड़ को अच्छे से याद रख लीजिएगा। Next one is river Sukapaika. Sukapaika नदी जो है ये आपको मिलेगी भैया उड़ीसा के क्षेत्रों में, और उड़ीसा के क्षेत्रों में आ, कल को कोई क्वेश्चन पूछे तो याद रखना इसका जो ओरिजिन है वो महानदी, महानदी की डिस्ट्रीब्यूटरी है। सुकापाइका नदी महानदी की डिस्ट्रीब्यूटरी, ध्यान रखना उड़ीसा में है पहला क्वेश्चन, दूसरा महानदी की डिस्ट्रीब्यूटरी है। तीसरा इंपॉर्टेंट बात आपको यहाँ याद रखनी है कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के द्वारा ये एक न्यूज़ में आया था कि भैया सत्तर सालों से जो नदी ज़्यादा दिख नहीं रही थी वो दोबारा जो है फिर से दिखी है, रिजुविनेट हुई है। तो थोड़ा सा याद रखना ये इस तरह से न्यूज़ में थी। उस समय काफ़ी ज़्यादा जो है सुकापाइका रिवर का माउथ बंद करने के कारण उसका फ्लो बंद हो गया था, लेकिन अब जो है फिर से रेजुविनेट हो गई है ये। तो इस बात को थोड़ा सा आप लोग याद रखना, उड़ीसा में महानदी का संबंध है, डिस्ट्रीब्यूटरी मतलब वितरिका है, वहाँ से ओरिजिन हो रही है, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत किसी को? इसके बाद में Climate Tipping वाला पॉइंट्स आपको अच्छे से याद होगा, इनफैक्ट याद भी कर लिया होगा। Next one is rule curve. Rule curve में ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ मैं इतना कहूँगा कि थोड़ा सा याद रखना, Rule Curve का संबंध डैम से है। पहली बार नहीं आएगा समझ में, थोड़ा बहुत हाँ, हालांकि आप इंजीनियर्स वगैरह होंगे तो बेसिक आपको चीज़ें याद रहती हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ कि Rule Curve का कोई संबंध पूछ ले तो याद रखना कि ये मुल्लापेरियार डैम जो था, डैम से संबंधित है। एक्चुअल में Rule Curve एक व्यवस्था, एक टेबुलेशन है, एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन जैसा आप कह सकते हो। यह एक व्यवस्था है जो हमें समझ में, जिससे हमें अंडरस्टैंडिंग मिलती है कि डैम को कितना खाली रखना है, कितना भरना है, ताकि उसका जो गेट ओपनिंग वगैरह की व्यवस्था को हम लोग देख पाएँ। तो ज़्यादा टेक्निकल डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन एग्जाम में कहीं यहाँ वहाँ कोई क्वेश्चन आएगा Rule Curve का संबंध क्या है, तो याद रखना कि एक तरह से ये वाटर स्टोरेज वगैरह की व्यवस्था को दिखाता है, एक तरह से पहचान है, एक तरह से हमारे लिए मदद ही कर रहा है ये, तो डैम से संबंधित है, ठीक है। मतलब in it helps in decision making for officials in charge of the dam, जो डैम को देख रहे हैं, चार्ज कर रहे हैं, मतलब वहाँ पर देख रहे हैं, व्यवस्था देख रहे हैं कि उसका स्मूथ ऑपरेशन, जो शटर्स हैं वो किस तरह से हो जाए, कितना डैम फिलअप होना चाहिए, कितना खाली रहना चाहिए, ये सारी चीज़ें जो है, या फ्लड के दौरान उसका ऑपरेशन कैसे होगा, उसको कैसे देख पाएंगे, मानसून के दौरान जो है कितना जो है इसको भरा जा सकता है, तो ये इससे संबंधित ये शब्द है Rule Curve, ध्यान रखना डैम से रिलेटेड, ठीक है। Next one is thermokarst lake. Thermokarst, thermokarst का मतलब जो है, कार्स्ट का मतलब यहाँ चूना पत्थर है, लाइमस्टोन के क्षेत्र है। तो ये जब भी क्वेश्चन आ जाए तो घबराने की जरूरत नहीं है। इसमें आपको ध्यान रखना है कि कई बार सबसे पहले तो याद रखना है कोल्ड रीजन्स।
ठंडे क्षेत्रों में पाया जाता है ये, ठीक है। ठंडे क्षेत्र मतलब जो टुंड्रा क्षेत्र होते हैं, बंजर भूमि जो होती है, टुंड्रा मतलब ये पोलर रीजन जो है। बात हो रही है अलास्का के क्षेत्रों में, कुछ इस तरह के लेक्स काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं और वहाँ से मीथेन की बबल निकल रही थी, ऐसे कुछ न्यूज़ था। तो क्या ठीक है, एक्चुअल में क्या होता है कि काफ़ी दिनों तक बर्फ़ जमा रह जाता है, ठीक है, मिट्टी के साथ थोड़ी बहुत मिट्टी बन रही है, तो उसको हम परमाफ्रॉस्ट कहते हैं, परमाफ्रॉस्ट, परमानेंटली फ्रोजन। अब भाई जब कोई भी चीज़ जमा हो रही है, स्नो भी किसी धरती पर होगा काफ़ी लंबे समय तक, तो वो भी तो वजन दे रहा है, मतलब वो इरोजनल एक्टिविटी कर रहा होता है, तो काफ़ी दिनों तक रह रहे के ना वहाँ पे, अब जब वो पिघलेगा तो पानी भरा जाएगा, मतलब एक लेक्स बन जाते हैं। तो इस तरह से स्टेजेस में लेक्स बन रहे होते हैं। तो कल को अपने से कोई बोले, अच्छा इसमें टलीक वर्ड भी है, जो सेडिमेंट्री डिपोजिशन होता है, वो टलीक शब्द भी आप कल को पूछ ले, तलीक का वर्ड किससे है, तो ग्लेशियर से रिलेटेड है, लैंडफॉर्म्स में आ सकता है टलीक वर्ड, ठीक है। तो Thermokarst Lake क्या होते हैं, कल को कोई पूछ ले तो एटलीस्ट याद रखना कोल्ड रीजन से रिलेटेड है, टुंड्रा के क्षेत्रों से रिलेटेड है, परमाफ्रॉस्ट कंडीशंस जहाँ होती है, बिल्कुल ठंडे प्रदेश जहाँ होते हैं, परमानेंटली फ्रोजन, परमाफ्रॉस्ट, ठीक है, परमानेंटली फ्रोजन, जी हाँ। तो इसके कारण जनरली ये फॉर्मेशन इनका हो जाता है, इस तरह के लेक्स दिखाई देते हैं। तो अलास्का में एक नए लेक्स जो हैं ऐसे निकले, किसके कारण, परमाफ्रॉस्ट कंडीशन के कारण, और वो वहाँ से काफ़ी ज़्यादा मीथेन गैस रिलीज हो रही है। मीथेन कई बार क्या होता है कि अब सॉइल है, मिट्टी है, डिकम्पोजर होंगे, अपघटन करता है जो जीव जंतु होते हैं, तो वो रिलीज कर जाते हैं कई बार सी ओ टू वगैरह ये, तो उस दौरान जो है गैसेस के बबल्स वहाँ पर देखने को ऐसे मिल सकते हैं। तो ये चीज़ थोड़ी सी ध्यान रखना कि परमाफ्रॉस्ट क्या कर सकता है, लेक वगैरह बना सकता है क्या, ऐसा थोड़ा याद रखना है कि हाँ भैया बन जाएगा। तो बेसिक ज्ञान था जो कि याद रखना है, जो अलास्का में हमें देखने को मिले थे, ठीक है। उसके बाद में जो माइक्रोब्स होते हैं अपने डाइजेशन के दौरान, जो डेड प्लांट जब डाइजेशन वगैरह कर रहे होते हैं तो उसके दौरान कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन वगैरह का फॉर्मेशन होता है, तो यहाँ से भी एक, एक स्टेटमेंट बन सकता है। तो ये चीज़ जो है थोड़ी सी ध्यान रखना है कि फॉर्मेशन ऑफ Thermokarst Lake क्या होता है। खैर, तो आज के लिए इतना ही। अगले संडे आपको एक वीडियो और दूंगा मैं। बाकी जब भी आप सब्सक्रिप्शन लें, कोड आपको सबको पता है, डिस्काउंट कोड S G Y T one zero. मेरा पढ़ाना आपको समझ में आता है तो जब भी आप सब्सक्रिप्शन लें S G Y T one zero discount code का यूज़ करें। और ये आपके सामने सब प्राइस रेंजेस हैं, आप लोग देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पर कम प्राइसेस में आप बेहतर लर्निंग ले सकते हैं इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मेरा चैनल भी आपको इसी के टाइटल में मिल जाएगा वीडियो के, उसको भी देख लेना, आगे उसमें भी बहुत अच्छे वीडियोज़ आने वाले हैं। Thank you.